मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ चिकन चीज़ बॉल की recipe शेयर करूंगी। बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस और यमी recipe है। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स के तौर पे भी सर्व कर सकते हैं, मेहमानों को चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस ये बनता है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी ये बनकर तैयार होते हैं। तो देखिए बहुत ही डिलीशियस सी recipe है और बहुत ही आसान सी recipe है और झटपट से बन जाने वाली recipe है, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। आइए देखते हैं इस आसान और यमी recipe को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इस डिलीशियस चिकन चीज़ बॉल को कैसे बनाते हैं। तो चिकन चीज़ बॉल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन में 2 कप पानी लिया है, बॉयल करने के लिए रख दिया है और 250 ग्राम मैंने इसमें Boneless chicken लिया है। तो चिक-, बॉयल आ जाएगा पानी में तो chicken इसमें ऐड कर देंगे और कवर करके हम इसको कुक कर लेंगे। तब तक के लिए कुक करेंगे जब तक हमारा chicken अच्छी तरह से टेंडर नहीं हो जाता है। 4 से 5 मिनट लगते हैं इसको कुक होने में। तो ये देखिए हमारा chicken अच्छी तरह से कुक हो गया है, गल गया है। अब हम इसका सारा पानी स्ट्रेन कर लेंगे और इसके बाद हम इसको पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। तो देखिए हमारा chicken पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इसको श्रेड कर लेंगे हाथों की हेल्प से। बहुत ही ईजिली ये हो जाता है, chicken अच्छी तरह से कुक हो जाता है तो ये बहुत ही अच्छे से श्रेड हो जाता है। तो इस तरह से हम हाथों से इसको तोड़ लेंगे chicken के सारे पीसेस को। तो देखिए मैंने chicken के सारे पीसेस को इस तरह से श्रेड कर लिया है। अब हम इसको चटपटा बनाने के लिए इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो पहले स-, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। मैंने हाफ टी स्पून ऐड किया हुआ है। हाफ टी स्पून मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड किया हुआ है। हाफ टी स्पून मैंने इसमें Chilli flakes ऐड किया, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा। 1 टीस्पून मैंने इसमें Oregano ऐड किया है और 1/4 टीस्पून मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। 2 टेबल स्पून बारीक कटी हुई गाजर ऐड करेंगे। 2 टेबल स्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड कर देंगे और 3 टेबल स्पून इसमें मैंने Mayonnaise ऐड किया है। सब्ज़ी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें चिली गार्लिक सॉस लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप टोमेटो सॉस भी डाल सकते हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को इसमें डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से chicken के साथ सारी चीज़ों को मिक्स करना है। मसालों की क्वांटिटी अब आप टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा भी सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च भी बारीक काट करके डाल सकते हैं। आप Chilli flakes की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमारा स्टफिंग रेडी है। अब हम इस पर चीज़ ऐड करेंगे। तो चीज़ भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने 1/4 cup लिया है। मैंने Mozzarella cheese लिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी चीज़ ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो इसमें ग्रेट करके आप डाल सकते हैं। तो Mozzarella cheese मैंने 1/4 cup लिया है, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। चीज़ की क्वांटिटी भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, जितना आपको पसंद हो उस हिसाब से आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो इस चीज़ को भी हम इस स्टफिंग में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए स्टफिंग में सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया और हमारा स्टफिंग रेडी है चिकन चीज़ बॉल बनाने के लिए। और देखिए स्टफिंग को, अ, मैंने तैयार कर लिया है और ये मैंने पानी लिया हुआ है इसमें थोड़ा सा बोल में, और ये मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। इसके मैंने जो किनारे के हार्ड पार्ट होता है उसको कट कर दिया है। आप चाहे तो ना भी कट करिए, मैंने कट कर दिया है।
अब एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे, उसको पानी में डिप करेंगे और हथेलियों के बीच में रखकर हम इसको इस तरह से दबाकर इसका एक्सेस पानी निकाल देंगे। अच्छी तरह से इसको प्रेस करते हुए सारा पानी इसका निकाल देंगे और जो मैंने स्टफिंग तैयार करके रखी थी वो हम इसमें वन टेबल स्पून भरकर या कम या ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो इसमें रख दीजिए। और सारे साइड इसके उठाकर किनारों से इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए हाथों के बीच में दबाते हुए इसकी बॉल बना लेंगे। अच्छी तरह से प्रेस करते हुए इसका एक टाइट बॉल बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा बॉल रेडी है एक। और इसी तरह से हम बाकी के Bread slice से बाकी के भी बॉल बना लेंगे। इस तरह से पानी में इसको डिप करेंगे और हथेलियों के बीच में रखकर हम इसका सारा पानी निकाल देंगे। उसके बाद जो स्टफिंग तैयार करके रखी थी वो हम इसमें भरेंगे। वन टेबल स्पून भरकर मैंने इसमें डाला है और इसको साइड से सारे कॉर्नर उठाकर इसको इस तरह से प्रेस करते हुए हथेलियों के बीच में रखकर हम इसका बॉल बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारे बॉल रेडी है। इसी तरह से हम बाकी के Bread slice से भी बॉल तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारे बॉल बनाकर तैयार कर लिए हैं इस तरह से। और अब ये मैंने ब्रेड क्रम लिया हुआ है, एक कप, एक से दो कप के बीच में लिया हुआ है मैंने इसको। ब्रेड क्रम की recipe मेरे चैनल पर है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप वहाँ से देखना चाहें तो ज़रूर देखिएगा, वरना ये मार्केट में भी इजीली अवेलेबल है तो मार्केट से भी आप ले सकते हैं। अब एक एक बॉल हमने जो बना कर रखे थे ब्रेड के, वो हम इसको उठाएँगे और ब्रेड क्रम में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। बहुत ही ईजिली ये हो जाता है। इस तरह से ब्रेड क्रम में हम इसको चारों तरफ से इसको ब्रेड क्रम इसके ऊपर डालते हुए इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इसी तरह से हमने जितने भी chicken बॉल बनाए थे उसको सभी को हम ब्रेड क्रम में कोट कर लेंगे इस तरह से। और अगर आप फ्रीज़ करना चाहें तो इस तरह से आप इसको इस स्टेज पर आप इसको फ्रीज़र में डालकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। पाँच से छः महीने तक ये ख़राब नहीं होते हैं, अच्छे से फ्रीज़ हो जाते हैं। उसके बाद अब इसको ज़िप लॉक बैग में रखकर फ्रीज़र में डाल दीजिए। अभी हमारे बॉल तलने के लिए तैयार है। उसके लिए मैंने गैस पर ऑयल रखा है और तेल हमारा गर्म हो गया है। मीडियम हॉट ऑयल में से मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करना है, जिससे ये अच्छी तरह से क्रिस्प हो जाते हैं। तो इस तरह से उलटते पलटते हुए इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। एक साइड से हो जाएगा तो हम इसे टर्न कर देंगे और दोनों साइड से उलट पलट कर हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे क्रिस्प होने तक मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए हमारे chicken cheese ball अच्छी तरह से फ्राई हो गए, अच्छा सा सुनहरा सा कलर आ गया है इन पे, बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं ये। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारे डिलीशियस से chicken cheese ball झटपट से तैयार हो गए हैं, बहुत ही यमी ये बनते हैं, ज़रूर से ट्राई करिएगा। इसी तरह से हम बाकी बचे हुए जो बॉल्स मैंने तैयार करके रखे थे ब्रेड क्रम में कोट करके उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो मैंने सारे चीज़ बॉल को फ्राई कर लिया है। अब आप इसे सर्व करिए धनिए की चटनी के साथ, टोमेटो सॉस के साथ, जैसे मर्जी वैसे सर्व करिए, गरम-गरम सर्व करिए, बहुत ही डिलीशियस ही लगते हैं खाने में और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा।
इसे आप मेहमानों को चाय के साथ सर्व करिए, बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिए, गरम-गरम बनाइए, इसे ज़रूर से खाइए, ट्राई करिएगा। ये देखिए इस तरह से ये अंदर से चीज़ भरे हुए बहुत ही डिलीशियस लगते हैं, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी, बहुत ही डिलीशियस ये चिकन चीज़ बॉल बनकर तैयार होते हैं। तो मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, इसे अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करिए। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरी इस आसान और यमी recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you so much for watching my video.